Good morning दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है, आज मैं बात करने वाला हूँ Incognito Mode का जब भी कोई sensitive information या फिर सुमडी में कुछ देखना हो, तो हम सब ने Incognito Mode यूज किया है लेकिन Incognito Mode कितना safe है, Incognito Mode exactly करता क्या है Incognito Mode में history, cache, जिसमें जो website आपकी visit की है, उसका data cookies, जिसमें आपकी activity information है, और form data यानि की credit card, password वाली information, यह सब temporarily save होती है जैसे ही आपका session close हो जाता है, उसके बाद यह सब data delete हो जाता है पर कोई भी आपका computer यूज करता है, तो उसको यह सब चीजें नहीं देखती Incognito Mode में cookie save नहीं होती, तो similar website पर आप दूसरा account भी वहाँ पर खोल सकते है और advertisers के पास भी आपकी information नहीं जाती तो कुछ websites होते हैं, जो कि certain amount of articles के लिए free देते हैं, तो उसके बाद आपको charge करने लगते हैं तो उनके पास भी वह information नहीं जाएगी कि आपने कितने articles फ्री में देख चुके हैं News articles जनरली होती है, website news वाली, वह कुछ charge करती है कुछ हद तक आपको free देगी, उसके बाद charge करने लगेगी तो incognito mode में आप इसका फाइदा उठा सकते हैं लेकिन आपने incognito mode में कभी-कभी यह warning देखी होगी कि आपका internet service provider या फिर आपका employer यानि कि आपका office का IT cell है उनके पास यह information save हो सकती है क्यूकि incognito mode में सिर्फ locally यानि आपके जो machine है उस पर की information delete होती है लेकिन जो actual server तक router से information गई है वो वहाँ पर फिर भी देखी जा सकती है और अगर आपको एकदम ही anonymously sub करना है तो VPN यूज करके भी आप आपकी पूरी information anonymously browse कर सकते हैं और अगर आपके browser में extensions है तो incognito mode में उसे disable करना जरूरी है वरना उसके पास आपकी सारी information चली जाती है तो ये बात का भी ध्यान रखे incognito mode में हड data securely delete नहीं होता software यूज करके भी वो information निकाली जा सकती है या फिर आपके PC के DNS cache में से भी वो information देखी जा सकती है इसलिए command prompt में जाकर ये function रन करना जरूरी है आप जो browser close करते है तब unexpectedly अगर कोई error आ जाता है तो उसके बाद आपका जो regular data है वो भी delete होने लगता है मतलब आपके browser में का data भी password वगरा information सारी delete हो सकती है और अगर आपका PC infected है तो कोई भी key logger डाल कर भी आपके passwords वगरा सारी information देख सकता है तो दोस्तो सही तरीके से incognito mode यूज़ करना भी जरूरी है आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को दो like, channel को दो subscribe मैं मिलता हूँ आपको आगली वीडियो में